किस तरह से हम अपने ब्रेन की पोटेंशियल को टू द मैक्सिमम लेवल ले जा सकते हैं? क्या हमारी brain power फिक्स्ड होती है या फिर इसे हम इंक्रीज भी कर सकते हैं? तो एक व्यक्ति के सोचने समझने का तरीका अलग है, दूसरे व्यक्ति के सोचने समझने का तरीका अलग है। हाइड्रेटेड रहना एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज है जिससे आपका ब्रेन हमेशा अपनी मैक्सिमम पोटेंशियल पे काम करे। म्यूजिक इंस्ट्रूमेंट सीखना शुरू करो, this will help to sharpen your brain. Hello everybody, this is Digraj Singh Rajput, welcome to our channel. Human brains की अगर हम बात करें तो ह्यूमन ब्रेन जो है ये एकमात्र ऐसी चीज है जो ह्यूमन स्पीशीज को दुनिया में जितनी भी दूसरी स्पीशीज है उन सबसे बेहतरीन बनाता है, उन सबसे सुपीरियर बनाता है। अगर आप देखोगे तो लिविंग ऑर्गेनिजम्स और भी है, जानवर है, बहुत सारे पेड़ पौधे हैं, लेकिन उन सब में अगर आप देखोगे तो डोमिनेटिंग पोजीशन पे ह्यूमन बीइंग है। और ह्यूमन बीइंग की इस डोमिनेशन को क्या चीज स्टैब्लिश कर रही है तो वो उनका दिमाग है। हमारे पास शायद शेर जितनी शक्ति ना हो, हाथी जितना विशालकाय शरीर ना हो, लेकिन आप देखोगे तो ह्यूमन बींग्स ने इन सभी चीजों के ऊपर क्या कर लिया है, काबू पा लिया है। और वो क्यों? क्योंकि ह्यूमन बींग्स का ब्रेन सबसे ज्यादा इवॉल्व्ड है। अब ये क्या पैदा होते से वैसा ही मिलता है, या फिर इसको हम विद टाइम सीखते हैं करते हैं, या फिर आप देखोगे तो हमने जितनी भी रचनाएं करी हैं वो सब कुछ हमारे दिमाग की पोटेंशियल पर ही बेस्ड है। और ये आज से मतलब नहीं है, आज से हजारों साल पहले भी जाओगे, अगर आप वैदिक टाइम पीरियड पे भी चले जाओगे, तब तो मॉडर्न फैसिलिटीज उतनी नहीं थी, तब साइंस एंड टेक्नोलॉजी उतना डेवलप नहीं हुआ था, लेकिन उसके बावजूद भी आप जैसे देखोगे तो उस समय के लोग शक्तिमान थे। वो कैसे थे? तो उन्होंने अपने मस्तिष्क का सही इस्तेमाल, पूरा इस्तेमाल किया था। आज हम इस वीडियो में वही बात करने वाले हैं, क्या कि किस तरह से हम अपने ब्रेन की पोटेंशियल को टू द मैक्सिमम लेवल ले जा सकते हैं, उसके क्या बेनिफिट्स होंगे, क्या करना है क्या नहीं करना है, सारी चीजें आपको इस वीडियो के एंड तक समझ में आ जाएगी। तो अगर हम सिंपल तरीके से शुरू करें ना, एवरीथिंग अबाउट brain power अगर हम बात करें तो सबसे पहला सवाल हमारे दिमाग में आता है, क्या हमारी brain power फिक्स्ड होती है या फिर इसे हम इंक्रीज भी कर सकते हैं? एक सिंपल एग्जांपल अगर आप लोगे तो जब आप पैदा होते हो और जैसे जैसे आप जीवन देखते चले जाते हो, जीवन में जीते चले जाते हो, आप चीजों को कनेक्ट करते हो और आपको समझ में आता है कि आपके सोचने समझने की शक्ति तब जो थी उससे बढ़ती जा रही है, आप एक बेहतर ह्यूमन बीइंग की तरह इवॉल्व हो रहे हैं, पॉजिटिवली नेगेटिवली दोनों ही सेंस में, अगर आपने अपने इस दिमाग की शक्तियों का सही इस्तेमाल किया तो। तो ये एक सवाल है, क्या ये फिक्स्ड होता है या चेंज होती है? तो यस, ये विद टाइम इंप्रूव होती है। वो कैसे? क्योंकि जब ब्रेन के ऊपर काम किया जाता है। अगला सवाल यही आता है क्या कि मेरा ब्रेन कितना इवॉल्व है, या फिर मैं अपने ब्रेन को मैक्सिमम पोटेंशियल तक कैसे ले जा सकता हूं, ले जा सकती हूं, तो उसको क्या टेस्ट कर सकते हैं हम किसी तरह से, उस चीज का भी एक आपको मैं समाधान दूंगा। दूसरी चीज, अगर मान लो हमें पता है कि हाँ हमारा ब्रेन फुल पोटेंशियल तक डेवलप नहीं हुआ है, तो क्या कोई तरीका है जब आप ये कह रहे हो कि ये फिक्स्ड नहीं है तो उसको इंक्रीज किया जा सकता है। तो इंक्रीज करने का कोई तरीका है? और अगली चीज डूज एंड डोंट्स, जो हमारे ब्रेन को एक पॉजिटिव पावरफुल सुपर ब्रेन बनाएगा या फिर वो चीज जो हमारे ब्रेन को नहीं करना चाहिए। तो इन्हीं सारी चीजों के इर्द गिर्द हम बात करने वाले हैं। तो पहली चीज अगर हम समझें, the brain we get versus the brain we built. जब हम पैदा होते हैं तो हमारा दिमाग हमें एक कोरे कागज की तरह मिलता है। एक एग्जांपल लेते हैं कि दो बच्चों ने जन्म लिया, दोनों बच्चे सेम पोटेंशियल के साथ जन्म लेते हैं, दोनों एक कोरे कागज की तरह है। लेकिन 20 साल डाउन the line जब आप देखोगे तो एक व्यक्ति के सोचने समझने का तरीका अलग है, दूसरे व्यक्ति के सोचने समझने का तरीका अलग है। दोनों के ब्रेन अलग-अलग लेवल पे काम कर रहे हैं। अब होता क्या है ना कि इन 20 सालों में उनका ब्रेन जो है वो इवॉल्व होता है। और वो कैसे इवॉल्व होता है? तो हम अपने ब्रेन की पावर को बढ़ाते हैं जब हम उसे चैलेंज देते हैं। आप जिम जाते हो तो आपकी जिम जाने से मसल क्यों बनती है? क्योंकि आप एक मसल के ऊपर टेंशन क्रिएट करते हैं। जब टेंशन क्रिएट करते हैं तो वो क्या होती है, रिलैक्स होने के बाद में जब उसको प्रॉपर न्यूट्रिएंट्स मिलते हैं तो वो बिल्डअप होती है। The same is with brain. Tension नहीं देना है, पॉइंट ये है कि चैलेंज करते हो आप, उसके पोटेंशियल को आप स्ट्रेच करते हो। और वही पोटेंशियल को स्ट्रेच करने के बहुत सारे तरीके होते हैं। जैसे मैंने बताया ना, how can we test it और how can we build it. तो एक तरीका है next toppers Olympiad. जी हाँ, this is one of the India biggest olympiad जो हम आप सभी लोगों के लिए लेकर आए हैं। अब इस ओलंपियाड में हम क्या करवाने वाले हैं, तो मायने नहीं रखता कि आप कहां पे हो, किस क्लास में हो, आपके लिए एक स्पेसिफिक एज ग्रुप है। अगर आप उस एज ग्रुप में हो तो आपको ऐसे क्वेश्चंस की प्रैक्टिस करवाई जाएगी या फिर ऐसे क्वेश्चंस के थ्रू आपका टेस्ट लिया जाएगा जिसमें आप अपने ब्रेन के पोटेंशियल को चेक कर सकते हो। क्वेश्चंस बहुत जनरल होंगे, जेनरिक होंगे। हमने इसका मॉक टेस्ट भी प्लान किया, आपको कुछ सैंपल क्वेश्चंस भी बताएंगे किस तरह के होंगे। और ओलंपियाड में पार्टिसिपेट करके आप अपने आप को जानोगे कि आप कहां स्टैंड करते हो। क्यों? क्योंकि this is going to be the national level olympiad जिसमें पूरे देश भर से बच्चे पार्टिसिपेट करेंगे। और इस लेवल का ये ओलंपियाड होगा कि you will feel कि आहा मजा आ गया। क्यों? क्योंकि एक स्टेज नहीं, दो तीन स्टेजेस होंगी। First stage is open for all, हर एक बच्चा उसमें अप्लाई कर सकता है। फर्स्ट स्टेज में जैसे अगर आप देखेंगे तो 180 मार्क्स का आपका एक पेपर होगा, एक घंटे का पेपर होगा। 8 सितंबर को फर्स्ट स्टेज होने वाली है next toppers Olympiad की फर्स्ट स्टेज। उसके बाद में जो एक टॉप परसेंटाइल रहेगा, they will be qualifying for stage 2, और उसके बाद में स्टेज 3 भी होगा जो कि लाइव होगा, ऑफलाइन होगा, जहां पर आपको आ, मैं, आपके prashant bhaiya, shobhit bhaiya, हम तीनों मिल रहे होंगे, साथ मिलकर इसको आ, एक कह सकते हैं ना कि क्लोजिंग सेरेमनी देंगे, फिनाले होगा, ग्रैंड फिनाले होगा ये स्टेज 3 में। और ये सारी टाइमलाइन भी आपको इसमें बता दी है। उसी के साथ साथ क्या फायदा, तो देखो नेशनल लेवल का ओलंपियाड जिसमें आप पूरे देश भर के बच्चों के साथ कंपीट कर रहे होंगे, जहां पे आप अपनी पोटेंशियल जान रहे होंगे। इस लेवल के ओलंपियाड्स बहुत महंगे होते हैं। इस लेवल के ओलंपियाड्स के लिए लोग हजारों रुपए पे करते हैं, लेकिन हम चाहते थे कि हमारे बच्चे जो है इस लेवल के ओलंपियाड में क्या करें, पार्टिसिपेट करें, उस एक्सपोजर को देखें, ठीक है, तो वो ओलंपियाड होने वाला है जिसमें आप एनरोल कर सकते हो और एनरोल करने के साथ साथ आपको स्कॉलरशिप भी मिलेगी वर्थ फाइव करोड़। तो यहाँ पे आप देखो पांच सीआर तक की स्कॉलरशिप मिल रही है, फाइन। और एनरोलमेंट मात्र फोर्टी नाइन रुपीज में है, जिसमें आप एनरोल करके क्या कर सकते हो, जिसमें आप एनरोल करके एट्थ ऑफ सितंबर को होने वाले स्टेज वन में पार्टिसिपेट कर सकते हो। हर एक पार्टिसिपेटिंग कैंडिडेट को पार्टिसिपेशन सर्टिफिकेट तो मिलेगा ही मिलेगा। और इस सर्टिफिकेट की सिग्निफिकेंस मैं आपको आज बता दे रहा हूं क्या, कि ये नेशनल लेवल का next toppers Olympiad का सीजन वन है एक तरह से, और आज से दो साल तीन साल बाद आप जिसे देखेंगे तो इसको हम उस स्केल पर ले जाएंगे जहां this is going to be the game changing. हर एक बच्चे को वो कहीं भी छोटे से गांव से और शहर से उसको एक्सपोजर मिले कि वो कहां स्टैंड करता है, वो अपने पोटेंशियल्स को समझे। और जो बच्चे राउंड स्टेज टू में जाएंगे, स्टेज थ्री में जाएंगे, स्टेज थ्री तक जो पहुंचेंगे तो उनमें भी जो विनर टीम होगी उन सब के लिए ढेरों ट्रॉफीज हैं, गिफ्ट्स हैं, सरप्राइजेस हैं। जो बच्चे स्टेज वन से स्टेज टू में क्वालिफाई करके जाएंगे सबके लिए ट्रॉफीज हैं। तो ऐसे बहुत सारे प्राइजेस और सरप्राइजेस सब कुछ मिलने वाले हैं। और सबसे इंपॉर्टेंट कि हम आप लोगों से मिलने वाले हैं जो बच्चे स्टेज थ्री तक आएंगे। तो आप इस ओलंपियाड में एनरोल कर सकते हो और अपनी पोटेंशियल जो है ब्रेन की उसको चेक कर सकते हो। क्यों? क्योंकि जैसे मैंने बताया आपको कि brain power को इंक्रीज करने का तरीका यह है कि उसको चैलेंज करो, उससे पूछो कि वो कहां स्टैंड करता है। जब आपको पता चलेगा तो आप उसमें इंप्रूवमेंट भी ला सकते हो, और वो कैसे लाओगे वो मैं आपको बता रहा हूं। ओलंपियाड के बारे में और डिटेल्स वगैरह सब कुछ आपको डिस्क्रिप्शन में लिंक दिए, आप next toppers के ऐप पे जाके एनरोल कर सकते हो, जहां पे जहां पे एनरोल करने के बाद में आपको एक वेबसाइट मिल जाएगी और next toppers Olympiad वाली वेबसाइट जिसपे एट्थ ऑफ सितंबर को स्टेज वन होगा आपका। क्लियर है? तो don't miss this. क्यों? क्योंकि ये एक प्रोसेस है अपने पोटेंशियल को जानने की। आगे बढ़े तो अब बात यह आ गई कि आपको यह पता है कि आप आपके ब्रेन को जगह जगह क्या कर सकते हो, चैलेंज कर सकते हो, चेक कर सकते हो कि वो कहां स्टैंड करता है, जैसे next toppers Olympiad. अब जब आपको एक बार ये पता चल जाएगा ना, तो उसके बाद आप क्या कर सकते हो, उसके बाद आप ये देख सकते हो कि कहां कमी रह गई और क्या करके अपने brain power को इंक्रीज किया जा सकता है, इंप्रूव किया जा सकता है। तो सबसे पहली चीज मैं आपको कुछ बेसिक टिप्स देने वाला हूं, ये आपके बहुत मदद आएगी कि कैसे brain power को इंक्रीज करें। सबसे पहली चीज, स्टे हाइड्रेटेड। क्या हो रहा है ना कि आप जैसे देखते हैं कि ह्यूमन बॉडी में मेजर बिल्डअप जो है वो फ्लूइड है। अब वहीं पे अगर आप जैसे देखोगे तो ये फ्लूइड जो है हमारी बॉडी में वो in the form of blood है, वाटर है, ये क्या करके रखता है हमारे आ, सारे बॉडी पार्ट्स को अपने फंक्शन परफॉर्म करने में मदद करता है। वैसे ही ब्रेन भी, आप जितने आपकी बॉडी हाइड्रेटेड रहेगी तो न्यूरॉन्स आपके उतने एक्टिवली रिस्पॉन्ड करेंगे। तो सबसे इंपॉर्टेंट चीज है अपनी मैक्सिमम एफिशिएंसी पे काम करना है ना, तो हाइड्रेटेड रहो। फ्रूट्स खाओ जिनके अंदर वाटर कैपेसिटी ज्यादा होती है। इनफैक्ट ये मेरे टीचर हमेशा मुझसे कहते थे क्या कि एग्जाम हॉल में वाटर बॉटल जरूर ले जाया करो। क्यों? क्योंकि जब आप पानी पीते हो तो आपके आ, कह सकते हैं बॉडी में ऑक्सीजन का सप्लाई बढ़ता है। फाइन, आपके ब्रेन तक ऑक्सीजन का सप्लाई बढ़ता है। तो हाइड्रेटेड रहना एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज है जिससे आपका ब्रेन हमेशा अपनी मैक्सिमम पोटेंशियल पे काम करे। जिस तरह से गाड़ी में पेट्रोल की जरूरत है, वैसे ह्यूमन बॉडी में पानी की जरूरत होती है, तो हाइड्रेटेड रहना बहुत ज्यादा जरूरी है। पानी वाले फ्रूट्स खाओ, पानी पियो, ये एक चीज हो गई है। दूसरी चीज जो है अपने ब्रेन को आपको फंक्शनिंग रखने के लिए, जैसे व्हाट आई पर्सनली फील कि स्कूल में हर बच्चा टेंथ तक तो मैथ्स पढ़ ही रहा होता है, तो जब तक वो मैथ्स पढ़ रहा होता है ना, तो वो उसका माइंड जो है तो वो कैलकुलेटिव पार्ट पे काम कर रहा होता है हमेशा, वो नंबर से खेल रहा होता है, वो कैलकुलेशंस कर रहा होता है। तो इससे क्या रहता है ना, उसकी एक्सरसाइज होती रहती है। सिंपल चीज है, ये हाथ की जब तक आप एक्सरसाइज करोगे तब तक आपको क्या रहेगा कि उनके अंदर स्ट्रेंथ बनी रहेगी। लेकिन अगर आपने अपने शरीर का इस्तेमाल करना ही बंद कर दिया तो एक समय पे आ जाएगा कि शरीर भी क्या करेगा, आपका साथ देना छोड़ देगा। तो same is the case with brain. क्या कि आप ब्रेन को किसी ना किसी तरह से एंगेज रखो। जैसे अगर आप कुछ म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट सीख रहे हैं ना, तो उससे क्या होता है ना, आपके ब्रेन के मेजर पार्ट्स जो हैं वो एक्टिव होते हैं, और एक्टिव होने के साथ साथ में उनके बीच में कोऑर्डिनेशन बनना शुरू होता है। तो आप म्यूजिक इंस्ट्रूमेंट सीखना शुरू करो, this will help to sharpen your brain. इसके अलावा जैसे हम देख रहे हैं कि एक तरीका यह हो रहा है कि आप जैसे डूज एंड डोंट्स की बात करी थी, एक तरीका यह होता है कि जब हम मोबाइल में कंटिन्यूअसली रील स्क्रॉल करते रहते हैं ना, तो उसमें क्या कर रहे हैं हम, उसमें यह कर रहे हैं हम कि हमारे ब्रेन को नंब बना रहे हैं। वो बस जहां डोपामिन कह सकते हैं स्टिमुलेट होता है वो वहां रुक जाता है, नहीं तो बाकी स्क्रॉल करे जा रहे हैं। और इसी चीज को अपोजिट तरीके से अगर आप देखोगे कि उन्हीं मोबाइल में अगर आप कोई पजल्स खेल रहे हैं, कोई आ, कह सकते हैं ब्रेन गेम्स खेल रहे हैं, टीजर्स खेल रहे हैं, तो उससे क्या होगा ना, उससे ये होगा कि आपका ब्रेन एक्टिवली काम कर रहा होगा, सोच रहा होगा, प्रोसेस कर रहा होगा इंफॉर्मेशन को, रादर देन बस कि जहां डोपामिन मिल रहा है वो वहां स्टिक हो रहा है। तो ब्रेन गेम्स खेलो, वो ब्रेन गेम्स में ऑनलाइन भी खेल सकते हो, मोबाइल पे भी खेल सकते हो, आप चेस खेल सकते हो, जो करना है वो करो, लेकिन ब्रेन को एंगेज रखो। अगली इंपॉर्टेंट चीज क्या है कि जैसे सिर्फ जिम जाने से शरीर नहीं बन जाएगा, क्या करना होगा आपको प्रॉपर डाइट लेना होगी, और प्रॉपर डाइट लेने के साथ साथ में वो जो मसल्स आपकी कह सकते हैं स्ट्रेच हुई है, जो रप्चर्स आए ना, उसको उसको हील होने के लिए आपको टाइम देना पड़ेगा, प्रॉपर स्लीप लेना होगी, रेस्ट करना होगा। तो same is the case with our brain also. दिमाग जैसा बॉडी चल रहा है वैसे दिमाग भी चलेगा ना। तो आप जब दिन भर एंगेज रहते हो, दिन भर उस दिमाग का इस्तेमाल कर रहे हो ना, तो एक पॉइंट पे लाके उसको रेस्ट मोड पे लाओ। रेस्ट मोड पे ब्रेन कभी नहीं आएगा, ब्रेन रेस्ट मोड पे आया तो ब्रेन हैमरेज हो जाएगा। पॉइंट ये है कि ब्रेन को रेस्ट कैसे दे सकते हो या फिर उसको हील कैसे कर सकते हो, ध्यान लगाओ, पीस ढूंढो, मेडिटेशन करो, इससे आपका कंसंट्रेशन बढ़ेगा, कंसंट्रेशन बढ़ेगा तो ब्रेन की एफिशिएंसी बढ़ना तय है। तो ये कुछ तरीके हैं जिससे आप क्या कर सकते हैं, जिससे आप अपनी brain power को क्या कर सकते हो, इंक्रीज कर सकते हो, brain power को इंक्रीज कर सकते हो। अब पॉइंट क्या है, देखो अगली चीज कि आपको अपने brain power को इंक्रीज करने के लिए मैंने कुछ हैक्स बता दिए। अब आपको अपने brain power को ट्रेन ऐसे करना है कि कुछ भी आप फैक्ट वगैरह पढ़ते हो ना, एक छोटे बच्चे के एग्जांपल से देखो, एक छोटा बच्चा ये देखता है क्या कि एक छोटा बच्चा ये देखता है कि नीचे कहीं पे अगर मान लो एक गर्म गर्म पानी से भरा हुआ बर्तन रखा है तो छोटा बच्चा उसके लिए एक फैक्ट है कि हाँ ये एक बर्तन है जिसके अंदर पानी, जिसमें से धुआं निकल रहा है, तो अभी उसके लिए एक फैक्ट है बस, फाइन। फिर दूसरी चीज क्या होता है ना, अब वो उस गर्म पानी के बर्तन को जब छूता है तो उसे चटका लगता है, तो वो उसने रिलेशन बैठाया कि एक बर्तन है एक जिसमें से धुआं निकल रहा है, या फिर कह, कह सकते हो कि जिसमें से गैस वाष्प बन के निकल रहा है, पानी इवेपोरेट हो रहा है, उसको छूने पे चटका लगता है, ठीक है, उइमा करके, तो वो रिलेशन बैठाया उसने। तो वैसे आप जब कुछ पढ़ते हो, कुछ भी देखते हो, कुछ भी समझते हो, तो वो आपके लिए एक फैक्ट की तरह है बस। उसको फैक्ट की तरह आपने पढ़ लिया, समझ लिया, वो एकमात्र तरीका नहीं है कि आपका ब्रेन उसको स्टोर कर ले या फिर अपने ब्रेन को ऐसे मत ट्रेन करो कि रटे जा रहे हैं। जो भी आप देख रहे हो, जो भी आप पढ़ रहे हो, जिस भी इंफॉर्मेशन को आप एनकाउंटर करते हो, उस इंफॉर्मेशन के साथ रिलेशंस बैठाना शुरू करो कि आपने एक कोई टॉपिक पढ़ा तो उस टॉपिक को आप ये देखो कि यार क्लास एट में मैंने इसके बारे में ये पढ़ा था, अच्छा ये ऐसे जुड़ता है। तो जब आप क्या करते हो, उन फैक्ट्स को, इंडिविजुअल इंफॉर्मेशंस को रिलेट करना शुरू करते हो ना, तब आपका ब्रेन क्या करता है, नए कनेक्शंस बनाता है और आपके लिए चीजें याद रखना आसान होती है। जैसे यही हमारे एक्सपीरियंसेस का बेसिस भी बनता है। फॉर एग्जाम्पल, वो बच्चे ने जब गर्म बर्तन को हाथ लगाया तो उसे चटका लगा ना, तो चटका लगने के बाद उसके दिमाग ने बैठा लिया कि बेटा आगे से गर्म बर्तन हाथ नहीं लगाना है, फाइन। अब इसके बाद क्या है, इसके बाद बार बार रिकॉल करना है। तो जैसे अगर हम पढ़ाई की बात करें तो हम कुछ पढ़ रहे हैं, रिलेशंस बैठा रहे हैं, हम कोई भी चिट्टी रोबोट नहीं है, हम भूल जाते हैं चीजें। तो हमें क्या करना होगा, हमें बार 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 चीजों को याद करना होता है। एक सिंपल एग्जांपल और लेते हैं। वो छोटा बच्चा मान लो मैं था, मैंने उस गर्म बर्तन को हाथ लगाया था, गर्म बर्तन को हाथ लगाने से मुझे लगा चटका। अब क्या होगा, आज मैं आपको ये कहानी बता रहा हूं, आज ये कहानी बता रहा हूं मतलब मैं उस कहानी को अपने पास्ट को रिकॉल करके आपको सुना रहा हूं। तो वो रिकॉल क्यों कर पा रहा हूं, क्योंकि शायद मैंने पहले भी दस बार किसी को बात बताई होगी। तो इससे क्या हो रहा है ना, इससे वो चीज मैं भूला नहीं हूं। क्यों? क्योंकि वो चीज ने एक बार रिलेशन स्टैब्लिश करने के बाद में मैं उसको बार बार जब लोगों को बताता हूं कि यार मेरा ये एक्सपीरियंस रहा कि मुझे चटका लगा था, तो उससे क्या हो रहा है ना, उससे वो चीज इंप्रिंट हो जा रही है। आप में से कितने ही लोग ऐसे होंगे जो आपको बचपन की कुछ बातें अभी तक ध्यान है। क्यों ध्यान है वो बचपन की कुछ बातें? क्योंकि आपने उन बातों को विद टाइम बार बार किसी को बताया है, हर एक दो साल में वो बातों का जिक्र निकल आता है तो आपको ध्यान रह जाती है, वो आपके दिमाग में इंप्रिंट हो जाती है। Same is the case with your brain also कि हम जो पढ़ रहे हैं एक बार रिलेशंस एस्टैब्लिश करने के बाद में हमें उसे बार बार रिवाइज करते रहना होगा। रिवाइज ऐसे करो कि जो हमने आज दिन भर में करा, रात में सोने से पहले एक बार आंख बंद कर रहे हो ना, वो चीजों को रिकॉल करो एक बार कि आज क्या किया। तो इससे क्या होगा, इससे ये होगा कि आपका ब्रेन जो है तो वो एक एक्सरसाइज कर रहा है चीजों को रिकॉल करने की, और जितनी स्ट्रांग रिकॉलिंग पावर रहेगी तो I bet you this works. क्या कि अगर आपने किसी चीज को बहुत अच्छे से समझा है, रिलेशंस बैठा है, तो आप आंख बंद करके पूरा दिमाग पे जोर देके कोशिश करोगे उसको ध्यान में लाने की, तो आपको डॉट्स मिलेंगे और जिन्हें कनेक्ट करके आप उस पूरी इंफॉर्मेशन को वापस से एक्सट्रैक्ट कर सकते हो। और इसी चीज को हम फोटोजेनिक मेमोरी कहते हैं, इसी चीज को हम एक सुपर ब्रेन कहते हैं, जो कि आप बना सकते हो। शर्त यह है कि काम इस तरह से करना पड़ेगा, शर्त यह है कि काम इस तरह से करना पड़ेगा। एट लास्ट एक इंपॉर्टेंट चीज क्या कि this human brain have immense potential. इसके अंदर इतनी शक्तियां हैं कि जो पूरी की पूरी मानवता के लिए बहुत कुछ अच्छा कर सकती है। शर्त क्या है कि all what we are required to do is to channelize the energy into the right direction. इस ब्रेन के अंदर जितनी पोटेंशियल है उसको सही दिशा में लगाओगे तो आप अपने अंदर एक शक्तिमान बनता हुआ पाओगे, आप अपने अंदर एक सुपर ह्यूमन बनता हुआ पाओगे। I hope this video helped you a lot. Nexttoppers Olympiad के बारे में मैंने आपको बता ही दिया है। Give yourself a chance, अपनी पोटेंशियल को चेक करो। अभी के लिए साइन ऑफ करता हूं। Signing off with this, together we can, we will. Thank you, thank you very much.